हेलो लर्नर, क्या हाल चाल? बढ़िया। तो आज हम लोग बहुत ही प्यारा सा टॉपिक quadratic इक्वेशन का पार्ट टू है और इसमें हम लोग बताएँगे कि quadratic इक्वेशन को फैक्टराइजेशन से कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो इसमें कुछ एग्जांपल लेंगे और बताएँगे quadratic इक्वेशन को फैक्टराइजेशन से कैसे सॉल्व करेंगे, ये बताएँगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता ही किया था कि लीनियर इक्वेशन और quadratic इक्वेशन में क्या डिफरेंस है। वेरिएबल का पावर वन तो लीनियर और डबल रहा तो क्वाड्रेटिक, यही था मेन डिफरेंस। ठीक, अब जो लीनियर का सॉल्यूशन एक वेरिएबल का एक आएगा और क्वाड्रेटिक का दो आएगा, ये था एक और डिफरेंस। ठीक, अब हम लोग जानेंगे कि quadratic इक्वेशन को वेरिएबल इक्वेशन में कैसे, मतलब सॉरी फैक्टराइजेशन के द्वारा कैसे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग कुछ एग्जाम्पल से और स्टार्ट करते हैं प्यारा से एक एग्जाम्पल लेकर। जैसे मैं एग्जाम्पल ये है कि find the root of quadratic equation, ये वाला मानते हैं। ठीक है, और इसका जो है हम लोग को मतलब factorization method से इसको सॉल्व करना है। तो इस प्यारा से ये क्वेश्चन है, अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं अपने नोटबुक पे। तो क्वेश्चन क्या है कि एक्स, क्वेश्चन ये है, क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर, क्या है, three x square minus two root a six x plus two equal to zero. ठीक है, ये क्वेश्चन है अपना। अब इसको फैक्टराइज करना है तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करना, कौन, एक्स का स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्शन और एडिशन करके स्प्लिट करना, मतलब तोड़कर ये ये मिडिल पार्ट लाना है। तो अब ये कैसे होगा, अब ये देखिए, तो थ्री टू जा सिक्स, तो ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे रूट है तो यहाँ पे क्या होगा, root six x minus root six x plus two equal to zero, ये स्प्लिट करके आया। तो यहाँ पे क्या होता है वन, यहाँ पे भी क्या होता है वन, अगर one into root six x वही आएगा, one into root six x तो यही होएगा। ठीक, तब अब हम लोग क्या करते हैं, इसको अब ऐड करेंगे। ठीक है, क्या हो गया कि जैसे मैं जब स्प्लिट करेंगे तो minus root six x minus root six x तो क्या होगा, minus two root six x हो जाएगा। ठीक, तो अब हम लोग कॉमन क्या लेंगे, कॉमन लेंगे हम लोग आराम से, ये क्या लेंगे, ठीक, कॉमन लेंगे रूट थ्री एक्स, यहाँ पे क्या बचा root three x minus root two, ये हुआ। अब यहाँ पे क्या लेंगे, यहाँ पे रूट टू कॉमन लेंगे, रूट टू, तो ये हो गया root three x minus root two equal to zero. अब ये हो गया root three x minus root two और root three x minus root two equal to zero, ये अपना दो टर्म आ गया। अब क्या करेंगे, root three x minus root two equal to zero और root three x minus root two equal to zero, तो ये हो गया X equal to root two upon root three, ये फर्स्ट हो गया और सेकंड भी क्या आया, root two upon root three, ये दो वेरिएबल है। तो एक्स का पावर कितना था, टू, तो वेरिएबल कितना आएंगे, टू, तो टू आया ना। तो यही factorization method था। तो factorization method का क्या मतलब है कि एक्स स्क्वायर पार्ट और कांस्टेंट पार्ट को मल्टीप्लाई कर देना है quadratic equation में, और मिडिल पार्ट को हम लोग को स्प्लिट करके मतलब तोड़कर सब्ट्रैक्ट या ऐड या ऐड सब्ट्रैक्ट दोनों कर कर इसको मिडिल पार्ट लाना। अब मिडिल पार्ट आ गया तो उसको हम लोग कॉमन लेकर हम लोग एक्स और वाई या मतलब सॉरी दोनों एक्स का वैल्यू को प्राप्त कर लेंगे, ठीक। जैसे हम कुछ एग्जाम्पल और हैं तो उसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक। जैसे में एग्जाम्पल है ये x square minus three x minus ten equal to zero. तब इसको सॉल्व बहुत ही ईजिली करेंगे। क्या था question, x square minus three x minus ten equal to zero, ये था। अब ये क्या हो गया, अब इसको इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आया टेन। जब इसको मल्टीप्लाई किया तो कितना आया, टेन। अब टेन आया तो फाइव टू जा टेन, तो x square minus five x plus two x minus ten equal to zero, ये कॉमन हो गया। अब एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस फाइव, यहाँ प्लस टू कॉमन लिया तो x minus five equal to zero, यहाँ हो गया एक्स प्लस टू और x minus five equal to zero, तो एक्स इक्वल टू हो गया माइनस टू और एक्स इक्वल टू हो गया फाइव। तो ये दो वेरिएबल का है ना, एक्स का दो वेरिएबल दो वैल्यू पावर था टू, तो दो क्वाड्रेटिक सॉल्यूशन है, तो ये हो गया। कुछ और सॉल्व एग्जाम्पल लेते, जैसे में ये थर्ड वन लेंगे हम लोग example, root two x square plus seven x plus five root two, तो ये हम लोग बहुत ईजिली बनाएंगे, ठीक है। तो रूट क्या था, क्वेश्चन लेते हैं, root two x square plus seven x plus five root two equal to zero, ठीक। अब हम लोग को क्या करना है, मेन काम क्या है, ये मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन, टेन हुआ तो ये हो गया root two x square plus five x plus two x plus five root two equal to zero. अब कॉमन क्या लेंगे, तो हम लोग कॉमन लेंगे एक्स, तो ये हो गया root two x plus five, यहाँ प्लस रूट टू कॉमन लिया तो x plus sorry root two x plus five equal to zero, तो हो गया एक्स प्लस रूट टू और ये हो गया root two x plus five equal to zero. ये हो गया x equal to minus root two और x equal to minus five upon root two. तो ये हो गया सॉल्यूशन अपना। quadratic equation पावर क्या था टू, दो सॉल्यूशन आया, ठीक।
अब हम लोग क्वेश्चन एक लॉन्ग टर्म में सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन है find the two number whose sum है ट्वेंटी सेवन और प्रोडक्ट है वन एटी टू। तब इसको सॉल्व करने के लिए पहले तो लेट मानेंगे, let two number be x and y, दो नंबर हो गया, और प्रोडक्ट जो है जैसे sum x plus y equal to twenty seven और एक्स वाई इक्वल टू कितना वन एटी टू। तब ये दोनों का जैसे है ना अब कॉमन हो ही गया, अब दोनों को सॉल्व कर देना, या तो जैसे अब इसको सॉल्व करके दिखलाते हैं। क्या था कि जैसे है ना sum of two number question है, क्या है sum of two number, let पहले मान लेते हैं, let number be x and y, ठीक है। तो सम ऑफ टू नंबर कितना है, सम ऑफ टू नंबर कितना है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो x plus y equal to कितना है ट्वेंटी सेवन, ठीक। अब प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर क्या है, प्रोडक्ट क्या है वन एटी टू, तो x और y का प्रोडक्ट क्या है वन एटी टू, ठीक। अब क्या करना है कि इसमें से एक को हम लोग को एलिमिनेट कर देना, जैसे x equal to twenty seven minus y, ये ये y x आ गया ना। अब ये जो है पुट करेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन, ये second equation, put value of x, value of x in equation second, ठीक, इक्वेशन सेकंड में पुट करना, तो क्या होगा x y equal to one eighty two, तो sorry twenty seven minus y, y equal to one eighty two, ये हो गया twenty seven y minus y square minus one eighty two equal to zero, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे कि ये हो गया वाई स्क्वायर, ये हो गया minus twenty seven y plus one eighty two equal to zero, ये आ गया, ठीक ठीक। अब क्या करेंगे, ये हो गया y square minus one eighty two into one, तो ये वन एटी टू, तो थर्टीन फोर्टीन जा कितना होता है, कितना होगा वन एटी टू, सॉरी वो जब मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन थर्टीन जा तो क्या आएगा वन एटी टू, तो ये हो गया तेरह तेरह और प्लस चौदह इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, तो माइनस थर्टीन मानिए या फोर्टीन मानिए, और minus fourteen y plus one eighty two equal to zero, y common, y minus thirteen, यहाँ क्या कॉमन होंगे माइनस फोर्टीन कॉमन, तो हो गया y minus thirteen equal to zero. तो एक y माइनस थर्टीन और y minus fourteen equal to zero, y equal to thirteen और y इक्वल टू फोर्टीन, ये टू आंसर आया, ठीक। अब प्रोडक्ट अगर जैसे यहाँ पे देखिए एक्स और वाई है तो उस जगह पे वाई का पुट करेंगे तो एक आएगा, जैसे कोई सा वाई मान लिया तो x plus y equal to twenty seven, तो वाई की जगह अगर फोर्टीन पुट किया x plus fourteen equal to twenty seven, तो एक्स हो गया थर्टीन, ऐसे भी हो गया। तो ये दोनों का वेरिएबल्स निकल जाता है, ठीक। इसी तरह से हम लोग का ये प्यारा सा एक टॉपिक था, और क्वेश्चन अगर आप बोलिए तो और सॉल्व कर देते हैं। जैसे में एक और क्वेश्चन है कि find two consecutive positive integer sum of whose square 365। तो ये तो हम लोग लोगों ने लास्ट वीडियो में जो देखिएगा तो ये क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। अगर जैसे फिर है ये the altitude of right triangle seven centimetre less than its base, if hypotenuse जो है thirteen centimetre then other side क्या होगा, ठीक है। तो फाइंड करना है अदर टू साइड को, तो उसके लिए हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो इसमें है देखिएगा, अगर जैसे किसी को लगेगा कि दो वेरिएबल्स है एक्स और वाई, तो दो वेरिएबल्स है तो दो आंसर आ गया। तो ये आप तो या तो आप है यहाँ पे देखिए वाई का सिर्फ वैल्यू निकला है, या y equal to thirteen y equal to fourteen, या अगर आप दोनों वेरिएबल्स का निकालना चाहते हैं एक्स और वाई दोनों का, तो या तो आप एक्स की जगह पे थर्टीन पुट करिए, अगर जैसे एक्स वाई की जगह अगर आप यहाँ पे थर्टीन पुट करिएगा तो एक्स फोर्टीन आ जाएगा। आप किसी भी कोई एक का मतलब निकाल सकते हैं। क्यों, अगर जैसे आपको लगे कि यहाँ पे देखिए दो वेरिएबल्स है एक्स और वाई दो वेरिएबल्स है, तो ये मत दिक्कत लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है क्या x का पावर जो है वन है, दोनों वन वन, तो ये लीनियर इक्वेशन एक तरह से हम लोग कह सकते हैं। लेकिन यहाँ जब हम लोग जैसे ही गए तो यहाँ पे सिंगल है तो क्वाड्रेटिक क्यों कहेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ वाई स्क्वायर है, वाई है, वाई है, यहाँ पे एक सेकंड वेरिएबल नहीं आ रहा है। तो आप टेंशन ना लें कि यहाँ पे दो वेरिएबल्स है तो इसका आंसर अलग अलग होएगा, नहीं, या तो आप वाई का पुट करें या एक्स का पुट करें या दोनों का, दोनों का भी ला सकते हैं क्योंकि यहाँ लीनियर है, क्वाड्रेटिक नहीं है, ठीक। तो हम लोग वो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो हम लोग बनाने जा रहे हैं, वो था क्या कि जैसे मैं मान लीजिए जैसे कि क्या बोल रहा था कि altitude of right angle triangle, जैसे मैं है कि एक सेकंड, एल्टीट्यूड जो है altitude of right angle triangle, इसको हम लोग एक तरह से क्या कह सकते हैं, परपेंडिकुलर, ठीक है, altitude of right angle triangle. पहले जब इसका डिस्क्रिप्शन लिख लीजिएगा तब आपको है ना बनाने में बहुत ही आसानी होगी। जैसे altitude of right angle triangle कितना है, सेवन, क्या है लेस देन, किससे कम है, बेस से, सेवन लेस देन बेस, ठीक है, बेस। तो पहले हम लोग का मानते हैं लेट, सॉरी क्वेश्चन पहले लिख लेते फिर। और हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज क्या है, थर्टीन सेंटीमीटर। तो अब हम लोग लेट क्या करते हैं, बेस को क्या मान लेते हैं, बेस भी एक्स, ठीक है। अब एल्टीट्यूड कितना है, सात कम है किससे, बेस से। तो हम लोग क्या करेंगे, तो जैसे बेस में से सात घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस सेवन, ये क्या हो जाएगा, एल्टीट्यूड हो गया, ये क्या हो गया, एल्टीट्यूड, ठीक है। अब हम लोग का हाइपोटेन्यूज क्या है, थर्टीन सेंटीमीटर है। तो अब हम लोग पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे। क्यों, क्योंकि यहाँ पे हाइपोटेन्यूज दिया हुआ है, एल्टीट्यूड दिया हुआ है और बेस दिया हुआ है। तो हाइपोटेन्यूज का क्या फार्मूला होता है, क्या फार्मूला होता है, इसका स्क्वायर इक्वल टू किसका स्क्वायर होता है, बेस का स्क्वायर प्लस एल्टीट्यूड का स्क्वायर, ठीक है ना, इसका स्क्वायर, ठीक। तो अब हाइपोटेन्यूज कितना दिया हम लोग का, तेरह, तो तेरह का स्क्वायर इक्वल टू बेस कितना है, एक्स, तो एक्स का स्क्वायर प्लस एल्टीट्यूड कितना है, एक्स माइनस सेवन का स्क्वायर। तब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो गया, वन सिक्सटी नाइन, ठीक। ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस ये हो गया x square plus forty nine minus seven two fourteen x, ठीक। अब वन सिक्सटी नाइन को हम लोग किधर राइट हैंड साइड ले जा रहे हैं और इसको ज़ीरो कर रहे हैं, या इसको ले देखिए एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर क्या हो गया, two, two x square plus या माइनस फोर्टीन एक्स और माइनस वन सिक्सटी नाइन और फोर्टी माइनस करेंगे तो कितना आएगा, वन ट्वेंटी इक्वल टू ज़ीरो, ठीक। अब ये हम लोग का क्या निकल गया, ये हम लोग का निकल गया अपना एक इक्वेशन। और ये कौन सा इक्वेशन है, quadratic equation. तो quadratic equation जब निकला, ठीक ना, तो quadratic equation अब इसको सॉल्व करेंगे। तो पहले हम लोग अगर ये कर सकते हैं, टू कॉमन ले सकते हैं कि नहीं, टू, तो ये हो गया x square minus seven x minus कितना सिक्सटी इक्वल टू ज़ीरो। तो ये हो सकता है x square minus seven x equal to क्या, minus sixty equal to zero six zero, ठीक है। तो ये हम लोग का हुआ ना, ठीक। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, तो सॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, ये करेंगे कि ये साइड को जो कांस्टेंट को है वो एक्स स्क्वायर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे इसका किससे, इस वेरिएबल से। तो यहाँ पे जो रहता है कांस्टेंट पार्ट टू वन है, और इससे जब मल्टीप्लाई करें तो सिक्सटी आ रहा था, एक्स स्क्वायर माइनस, तो माइनस क्यों, क्योंकि यहाँ पे सेवन जो है माइनस में, तो जब सिक्सटी है तो ट्वेल्व फाइव जब सिक्सटी, तो यहाँ पे हो जाएगा minus twelve x plus five x minus sixty equal to zero. तो एक्स कॉमन लिया तो x minus twelve plus five common x minus twelve, अब यहाँ पे हो गया एक्स प्लस फाइव और x minus twelve equal to zero. तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया ट्वेल्व। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ट्वेल्व है और ये फाइव माइनस में तो नेगेटिव में तो हम लोग का लेंथ हो नहीं सकता, तो उसको नेगेटिव का हम लोग नेगलेक्ट करेंगे और एक्स की जगह ट्वेल्व रखेंगे। तो बेस हो गया हम लोग का कितना, बेस हो गया ट्वेल्व, फिर हो गया अपना क्या एल्टीट्यूड, तो एल्टीट्यूड के लिए क्या हो गया twelve minus seven equal to five, और हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज क्या है, हाँ? थर्टीन। तो जब इसका जैसे थर्टीन का देखिए आप देखिए, अगर जैसे आपको प्रूव करना तो थर्टीन का स्क्वायर इक्वल टू ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो ये हो गया ना one forty four plus twenty five, तो वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो ये थर्टीन का हो गया ना, तो थर्टीन इक्वल टू थर्टीन, ठीक है। तो ये अपना हो गया सॉल्व। तो इसी तरह से हम लोग का एक प्यारा सा और जो है टॉपिक क्वाड्रेटिक का कि factorization method से quadratic equation को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी यही था अपना प्यारा सा वीडियो, और इसी तरह से आप पढ़ते रहिए।